Ganpati Visarjan करने के बाद भी गणपति जी की कृपा कैसे हमारे घर में बनी रहेगी, ये मैं आपको बताती हूँ। गणपति विसर्जन करने का सही तरीका और उनकी कृपा हमारे घर में कैसे रहेगी, ये मैं आपको आज के वीडियो में बताऊंगी। तो यहाँ पे गणपति जी के पीछे की दीवार पे मैंने Riddhi Siddhi के नाम का दो टीका लगाया है, एक टीका कुमकुम का, एक टीका हल्दी का। तो आप ये ऐसा ज़रूर करें, इससे क्या होगा, गणपति जी तो विसर्जित हो जाएंगे पर Riddhi Siddhi के रूप में उनका आशीर्वाद सदा हमारे घर में बना रहता है। अब गणपति जी के विसर्जन के पहले कलश का विसर्जन करना जरूरी होता है, तो सबसे पहले कलश का विसर्जन करते हैं। तो यहाँ पे मैंने रखा है कलश, और ये जो मैंने कलश रखा है इसको सबसे पहले जल डाल के इसको विसर्जित करेंगे। और ये जो नारियल है इसको हम किसी को दान कर देंगे या फिर हम प्रसाद के रूप में इसको खा भी सकते हैं। उसके बाद इसके जल को किसी भी पेड़ पौधे में डाल दें और थोड़े से जल को घर में छिड़काव कर दें। इसके बाद हम गणपति जी की पूजा कर लेंगे अच्छे तरीके से। उनको भोग आप जो भी चढ़ाना चाहते हैं वो भोग चढ़ाएं, दूर्वा की माला जरूर चढ़ाएं विसर्जन करने के दिन। और ये जो सुपारी रखी है, इस सुपारी को आप विसर्जित मत करिएगा, इस सुपारी को आप अपने घर के लॉकर में रखिएगा, जिससे पूरे साल आपके घर पे कृपा बनी रहती है। तो इसको आप विसर्जित ना करें। विसर्जित हम अनंत चतुर्दशी के दिन करते हैं गणपति जी का, तो उस दिन आप खीरे का भोग जरूर लगाएं। हो सके तो आप पूड़ी और मालपुए का भोग भी गणपति जी को जरूर लगाएं। अपनी मनोकामना मांगे, किसी भी ए, किसी भी एक कागज़ के चिट पे अपनी कोई भी मनोकामना मांग के गणपति जी के साथ रख सकते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने रखा हुआ है और इसे विसर्जित कर दीजिए। तो ऐसा ज़रूर करना चाहिए जिससे हम जो भी मनोकामना मांगते हैं वो पूरी हो जाती है। अब विसर्जन करने ले जाते समय गणपति जी का मुख हमारे घर के द्वार के तरफ होना चाहिए। और गणपति जी का विसर्जन हम जिस भी चीज़ में करें, सबसे पहले उसमें गंगा जल डालिए, फिर पानी डालिए और फिर तीन डुबकी लगा के गणपति जी का विसर्जन कर दीजिए। उसके बाद सबसे बड़ा बात ये रहता है कि इसकी मिट्टी को कौन से पौधे में डालें। लोग क्या करते हैं कि तुलसी के पौधे में डाल देते हैं गणपति जी की मिट्टी को, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो पौधे जो होते हैं पूजनीय होते हैं। पूजनीय पौधे में ऑलरेडी पूजा की हुई चीज़ें नहीं डालते हैं। अब आती है फूल पत्ती की बारी। तो फूल पत्ती हम खूब सारा चढ़ाते हैं, घर में विसर्जन करते हैं तो ये विसर्जित नहीं हो सकते हैं, पर इसे फेंक तो सकते नहीं हैं, इसीलिए इसको छान के मैंने अलग निकाल लिया है। इसको अच्छे तरीके से धूप में एक दो दिन सुखाएंगे और फिर घर में ही मिट्टी के कियारे जो भी आपके घर में पेड़ पौधे हैं उसमें इसमें डाल दीजिए, जिससे क्या होता है भगवान की कृपा फूल पौधे में भी रहती है, घर में आपके रह जाएगी। और यहाँ पे देखिए मैं आपको ये पौधे दिखा रही हूँ। तुलसी के पौधे में ना आप मिट्टी डालिए, ना ही पूजा किया हुआ फूल पत्ती डालिए, ना ही बेल पत्ती के पौधे में डालिए। तो कोई भी पूजनीय पौधे में ना ही मिट्टी डालिए और ना ही फूल पौधे जो भी पत्ती आपने फूल पत्ती चढ़ाई है उसको डालिए। उम्मीद करती हूँ मेरे द्वारा शेयर की गई जानकारी आपको पसंद आई हो। अगर आपको मेरे द्वारा शेयर की गई ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना ढेर सारा प्यार मुझे देते रहें। आप इसी तरीके से इको फ्रेंडली गणपति ही हर बार अपने घर पे लाइए ताकि आप घर में ही गणपति जी का विसर्जन कर दीजिए और घर में आपके ही घर में उनका आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। बोलो गणपति बप्पा मोरया।